नमस्कार, अफसरनामा में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आदित्य नामदेव। आज हम आपसे एक ऐसे IAS अधिकारी से मुलाकात कराएंगे जिन्होंने कलेक्ट्री की शुरुआत एक ऐसे जिले से की है जिसके बारे में कहा जाता है कि उस जगह को आज तक कोई बूझ नहीं पाया। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ अबुझमाड़ की। ऐसे अधिकारी से जिनका ये मानना है कि प्रशासन जितना लोगों के नज़दीक जाएगा, जनता का विश्वास उतना ज़्यादा प्रशासन और सरकार पर रहेगा। तो जी हाँ, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं 2014 बैच के IAS अधिकारी ऋतुराज रघुवंशी जी का। बहुत बहुत स्वागत है sir.
Thank you for having me.
थोड़ा सा आपको पहले लिए चलता हूं सर स्कूल लाइफ के बारे में, थोड़ा सा अपनी स्कूल लाइफ के बारे में बताएंगे।
मेरी स्कूलिंग बेसिकली मैं यूपी को बिलोंग करता हूँ। मेरी फैमिली लखनऊ बेस्ड है, तो यूपी के डिफरेंट शहरों में मेरे फादर भी चूँकि IAS में ही थे, कई अलग अलग शहरों में मेरी पढ़ाई हुई है। पढ़ाई की शुरुआत मेरी बनारस से हुई है और फिर गोरखपुर से, और फिर फाइनली ट्वेल्थ मैंने लखनऊ से किया है।
आ, उसके बाद सर अगर तीन चार जगहों का आपने जिक्र किया था, लखनऊ बाकी जगहों में, तो यहाँ से जो आपका स्टार्ट जो हुआ, क्या उस समय ही ये विश्वास था या हमने तय करके रखा था कि एक दिन IAS ही बनना है?
फैमिली के बैकग्राउंड का बहुत फ़र्क पड़ता है इन पर। आप जिस फैमिली के होते हैं, आपका वे ऑफ थिंकिंग, सोचने का तरीका उसी फैमिली के हिसाब से मोल्ड होता है। तो हाँ, ये तो हमेशा से दिमाग में रहा है कि सर्विस में जाना था, यूपीएससी ट्राई करना था। इसीलिए ट्वेल्थ के बाद मेरे फादर ने लॉ लेके यूपीएससी किया था, तो ट्वेल्थ के बाद मैंने भी लॉ इसीलिए लिया था कि दिमाग में कहीं ना कहीं ये था कि अल्टीमेटली आगे चल के यूपीएससी में ये मेरा पेपर हो सकता है। तो ट्वेल्थ करने के बाद मैंने five years integrated law course किया अपना पुणे सिम्बायोसिस से, और उस समय ही फोर्थ ईयर में हम लोग ने तैयारी शुरू कर दी थी, ये मानते हुए कि लॉ पेपर लेके ही मेरे को यूपीएससी करना है।
कैम्ब्रिज के लिए भी सिलेक्शन हो गया था, चाहते तो सर वहाँ भी जाया जा सकता था।
कैम्ब्रिज में सिलेक्शन मेरा पुणे के बाद हो गया था, पर कैम्ब्रिज की ज्वाइनिंग अक्टूबर में थी और यूपीएससी के हिसाब से मेरे पास कुछ समय था, तो घर पे बैठ के ये फाइनली डिसाइड किया कि अब यूपीएससी में ही प्लंज लेना है। तो अगर यूपीएससी चुनना तो फिर कैम्ब्रिज को छोड़ना था, तो वो डिसीजन हमने अपने स्तर पे ले लिया था कि अब कैम्ब्रिज ना जाते हुए यूपीएससी की तैयारी करेंगे।
जब IAS हम सेलेक्ट होते हैं सर तो बहुत सारे कैडर के बारे में जिक्र होता है, कोई यूपी जाना चाहता है, कोई बाकी जगह जाना चाहता है। छत्तीसगढ़ के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रहती नहीं IAS लोगों के बीच में। क्या शुरू से ये तय करके रखा था आपने कि छत्तीसगढ़ आना है, या इसके पीछे भी कोई बहुत इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है सर?
होम कार्डर सबका, हम लोग से यूपीएससी में जब हम IAS के लिए अपीयर होते हैं तो हमसे कार्डर की प्रेफरेंस मांगी जाती है कि आप नंबर एक पे किसको प्रेफरेंस देते हैं, दो पे किसको देते हैं। तो यूजुअली सब लोग अपने होम कार्डर से शुरू करते हैं। मैंने भी होम का भरा था, लेकिन इंसिडेंटली मेरे मेरी एक बड़ी बहन है, हम दो ही लोग हैं। मेरी बड़ी बहन डेंटल सर्जन है और मेरे जिया जी उड़ीसा कार्डर के आईपीएस हैं 2004 बैच के। तो चूंकि उड़ीसा मैंने ऊपर भरा था होम कार्डर के बाद कि अगर उड़ीसा मिलता है तो बहन के पास रह पाऊँगा, और फिर मैंने ये सोचते हुए कि मान लीजिए अगर उड़ीसा नहीं मिलता है तो बहन के बगल में रहूँगा, ये सोच के मैंने छत्तीसगढ़ उसके बाद में डाला था।
बगल में आ गए लेकिन आ, सर, कई ज़िलों में अगर मैं बात करूं तो इसके पहले IAS के पहले आप बहुत सारे ज़िलों में रहे, उन ज़िलों में काम करना और बीइंग अ नारायणपुर कलेक्टर काम करना बहुत डिफरेंस है।
हाँ, बगल में आ गया।
मैदानी इलाकों में काम करना और उस इलाकों में काम करना जहां प्रशासन आज भी सब जगह पहुंच नहीं सकता। मैदानी इलाकों में काम करने का एक्सपीरियंस कैसा रहा सर?
मैंने अपना ज्वाइन असिस्टेंट कलेक्टर रायगढ़ के रूप में किया था और उसके बाद मैं एसडीएम मोहला मानपुर में था, राजनांदगांव डिस्ट्रिक्ट में, फिर सीओ ज़िला पंचायत में महासमुंद में था और नगर निगम कमिश्नर में भिलाई में था। प्रशासन का बहुत सेट पैटर्न होता है काम करने का। ये इलाके मैदानी इलाके हैं जहाँ पे मूलभूत सुविधाएं लोगों की पूर, पूरी हो चुकी हैं, इसलिए अब उनकी जो डिमांड है वो अपग्रेड हो गई है, वो कुछ और चाहते हैं, उनकी डिमांड्स जो है वो अलग होती हैं। बस्तर में ये एक डिफरेंस है। हम अभी एक ऐसे ज़िले में बैठे हैं जहाँ पे हर जगह प्रशासन पहुँचना शुरू कर पाया है और जहाँ पे भी हम पहुँच रहे हैं वहाँ पे चूँकि प्रशासन से थोड़ी दूरी रही है लोगों की, इसलिए उनकी मूलभूत सुविधाओं को भी हम पूरी तरीके से पूरी नहीं कर पाए हैं। लेकिन एक चीज़ क्लियर है यहाँ पे कि जिस भी नई जगह पे हम पहुँचते हैं वहाँ के लोगों से जो हमारा मिलना जुलना, उठना बैठना और बात होती है, उससे आज के समय में मैं एकदम कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ कि नारायणपुर, अबूझमाड़, बस्तर की जनता का जो विश्वास है वो संवैधानिक तौर पे चुनी हुई सरकार के प्रति है। बस ये है कि उनके अधिकारों को तक उन, उन तक पहुँचाने में प्रशासन को उनके पास जाना पड़ेगा। जैसे ही हम उनके पास जाएंगे, शुरुआत वो मूलभूत डिमांड से ही करेंगे। जब उनकी मूलभूत डिमांड्स को हम सैचुरेट कर देंगे तो ये इलाके भी वही डिमांड करेंगे जो बाकी ज़िले करते हैं। उसमें थोड़ा समय लगने की संभावना है, पर होगा वो।
युवाओं की तरफ से एक सवाल लेना मैं चाहूँगा सर। पहला अटेम्प्ट अगर हम नहीं कर पाते पास आउट तो कई लोग बहुत निराश हो जाते हैं, दूसरे अटेम्प्ट पे नहीं जाना चाहते, कोई दूसरे में भी हो दिक्कत आती है तो थर्ड में कोई नहीं जाना चाहता। क्या होना चाहिए यूथ को, अगर किसी को IAS फाइट करना है, यूपीएससी फाइट करना है, तो क्या सोच लेकर आपको चलना चाहिए ताकि आप उस गोल में आगे बढ़ पाएँ?
सबसे पहले एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगा कि यूपीएससी किसी भी और एग्ज़ाम की तरह है, इंक्रीमेंटल एग्ज़ाम है। मान लीजिए कि हमको ट्वेल्थ का ही एग्ज़ाम हमने एक बार दिया, हमको 80% मिले। अगर अगले साल हम वही एग्ज़ाम देंगे, वही सिलेबस लेंगे, तो हम डेफिनेटली उससे ज़्यादा परसेंटेज पाएंगे, क्योंकि हम चीज़ें वही पढ़ रहे हैं, हमारी समझ बेहतर हो रही है। तो जो भी व्यक्ति यूपीएससी की तरफ जाता है उसको सबसे पहले अपने दिमाग में ये रखना चाहिए कि थोड़ी लंबी रेस है, और लंबी रेस है तो लंबी रेस के घोड़े की तरह आपको चलना है। आप पहले अटेम्प्ट में अगर नहीं हो रहे हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप सेकंड में नहीं हो सकते। इंक्रीमेंटल नॉलेज जब मैं बोल रहा हूँ तो वो इसलिए कि यूपीएससी का सिलेबस फिक्स्ड है।
आप हिंदुस्तान के क्रीम से कम्पीट करते हैं और वो क्रीम कोई आपसे जो कम्पीट करने वाला शायद वो तीसरा अटेम्प्ट दे रहा हो, तो उसने वही एक चीज़ तीन बार आपसे ज़्यादा पढ़ी हुई है, तो उस चीज़ को समझा ज़्यादा है उसने, उस चीज़ को वो लिखना ज़्यादा अच्छे से जानता है, उस चीज़ को एक्सप्रेस करना अच्छे से जानता है। तो ये डिफरेंस हो सकता है, लेकिन इंक्रीमेंटल नॉलेज में अगर आप लगे हुए हैं, तैयारी लगातार कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन बिल्कुल होगा। ऐसा एकदम नहीं होता कि आपको इंक्रीमेंटल नॉलेज फेल कर देगी। तो टाइम लग सकता है और टाइम लगेगा भी, क्योंकि बहुत बड़े स्केल का एग्ज़ाम है, पूरा हिंदुस्तान उसके पीछे तैयारी करता है। उस चीज़ को अपने को फैक्टर करते हुए अपना प्रोग्राम थोड़ा लंबा रखना चाहिए और हताश तो होने का कोई मतलब ही नहीं है।
कोई भी एक शख्स जो जीवन में आगे बढ़ता है सर, अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कर पाता है, फैमिली बैकग्राउंड बहुत मैटर करता है। आपके पिता भी सर राज्य प्रशासनिक सेवा से लेकर IAS तक गए। पिता को देखकर ये शुरू से लग रहा था कि IAS बनना चाहिए या IAS फाइट करना चाहिए?
हाँ, डेफिनेटली। मैं जैसे मैंने बोला कि फैमिली का बैकग्राउंड, आपकी अपब्रिंगिंग, आप किस माहौल में पल बढ़ रहे हैं, वही डिसाइड करता है कि आप आगे किस चीज़ को अच्छा मानते हैं, किस चीज़ की तरफ आप एस्पायर करते हैं। तो आ, मेरा फैमिली बैकग्राउंड था सर्विस का, इसलिए मैं सर्विस को ईजिली एक्सेप्ट किया मैंने कि हाँ मेरे को भी ये लाइफ चाहिए, इस तरह का मेरे को वर्क एनवायरनमेंट चाहिए। और बाकी लोगों का अगर फैमिली बैकग्राउंड डिफरेंट होता है तो भी आज के समय में कोई भी व्यक्ति ये नहीं कह सकता कि वो ज़िले में अपने उच्च अधिकारियों को नहीं जानता। तो उनका तरीका दूसरा हो सकता है, वो मोल्ड होने में समय ले सकते हैं, लेकिन अल्टीमेटली हर व्यक्ति डिसाइड करता है कि उसको आगे क्या करना है। मेरा बैकग्राउंड था तो इसलिए मेरे लिए आसान डिसीजन था।
सर, एक IAS जब किसी नए ज़िले में जाता है तो किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है? क्योंकि जो दूसरा शख्स जो आपके पहले उस कुर्सी में है उसकी प्रायोरिटीज़ कुछ दूसरी होती है। जब हम आते हैं तो हम अपनी प्रायोरिटी कुछ और तय करते हैं, लेकिन जब हम यहाँ से जाते हैं तो कोई नया आता है तो फिर उसकी नई प्रायोरिटी शुरू हो जाती है। क्या इसमें थोड़ी सी तकलीफ होती है सामंजस्य में?
तकलीफ़ प्रायोरिटीज़ की नहीं होती है। अल्टीमेटली ये समझना पड़ेगा कि हमारी प्रायोरिटी हम नहीं तय करते, शासन की जो प्रायोरिटी है हम उसको फॉलो करते हैं। तो शासन की प्रायोरिटीज़ तय रहती हैं। जो थोड़ा एडजस्टमेंट का समय लगता है वो ज़िले को समझने में लग सकता है, वो भले ही उसका भौगोलिक स्ट्रक्चर समझने में, जोग्राफिकल हो, इकोनॉमिक हो, सोशल हो, उसको कितनी जल्दी हम समझ के उसके हिसाब से ढल जाएं और काम करने का अपना तरीका निकाल लें, वो उसमें थोड़ा समय लगता है। बाकी लोकल लेवल पे आ, कुछ प्रायोरिटीज़ आप डिसाइड कर सकते हैं अपनी, वरना शासन की प्रायोरिटीज़ यूनिफॉर्मली सब जगह फॉलो होती हैं।
IAS सेलेक्ट होने के बाद कलेक्टर बनना सबसे मेन मोटिव रहता है सर। आज कलेक्टर आप बन चुके हैं, बहुत चैलेंज वाला जिला है सबसे पहला, क्योंकि अबूझमाड़ के बारे में कहा जाता है जिसे कोई बूझ नहीं पाया वो अबूझमाड़ है। उस अबूझमाड़ में जो आदिवासी वर्ग है आज भी प्रशासन से काफ़ी दूर है, लेकिन वो विकास के लिए निगाहें टकटका रहा है कि प्रशासन उसके पास पहुंचे, उसकी बात सुने, उसके लिए रोजगार के साधन उपलब्ध कराए, क्योंकि आदिवासी कुछ बहुत ज़्यादा नहीं माँगता सर, बहुत बेसिक सी चीज़ें माँगता है। क्या देखा आपने इतने दिनों में नारायणपुर में?
हर कोई अपनी जो डिस्ट्रिक्ट होता है उसमें चैलेंज चाहता है। कोई ये नहीं चाहता कि मैं बड़ी सेटल डिस्ट्रिक्ट में बोर होने के लिए जाऊँ। चैलेंज होता है तो आपके पास सुबह एक मोटिवेशन होता है कि आज दिन भर मैं ये करूँगा, अगले इतने में क्या, तो मोटिवेशन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जो सबसे पहली चीज़ मैं समझ पा रहा हूँ, मुझे अभी बहुत टाइम हुआ नहीं है, लेकिन मैं लोगों से मिलना जुलना शुरू जो किया हूँ, अंदर जाना जो शुरू किया हूँ उनके पास, तो मुझे एक चीज़ समझ में आ गई है कि एफर्ट प्रशासन को करना है। वो तो एकदम तैयार बैठे हैं और उनका विश्वास भी है हम पे। कहीं भी ऐसा नहीं होता कि हम जाएं तो हमको ये लगे कि वो हमसे मिलना नहीं चाह रहे या लोग हमसे कट रहे हैं। इनफैक्ट वो आपका स्वागत करेंगे, वो आपका वेट करेंगे और उनकी जो डिमांड्स हैं उनको आप एक साधन भर हैं, हम एक साधन हैं कि हम उनके ही अधिकार उन तक डिलीवर कर पाते हैं। उनके अधिकार उनको पता है, वो आपको डिलीवरी पर्सन की जगह ना देखकर आपको एक ऐसा व्यक्ति की तरह सम्मान देते हैं जो कि उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है समझना कि आपकी वैल्यू वो कर रहे हैं। बाकी जो मेरा इनिशियल एक्सपीरियंस है इस डिस्ट्रिक्ट में, जैसा कि मैंने शुरुआत में बताया कि हम अभी इस इस डिस्ट्रिक्ट के कई जगहों पे हम पहली बार पहुंच रहे हैं, तो वहाँ पे चूंकि वो पहली बार हमारे पास आ रहे हैं, उनकी डिमांड्स बहुत ही मूलभूत हैं, बहुत ही बेसिक हैं। रोड और कनेक्टिविटी और स्कूल का संचालन, आंगनबाड़ी का संचालन, पेयजल सुविधा, तो ये ये सारी डिमांड्स ही हमारे पास आती हैं। जैसे ही ये डिमांड्स हम पूरी करेंगे, उसके बाद इनके डिमांड्स में, इनके थॉट प्रोसेस में अपग्रेडेशन होगा, तो फिर वो हमसे उस तरह की एक्सपेक्टेशन रखेंगे और अभी भी कई जगहों पे रखना शुरू कर दिए हैं। तो एक प्रोसेस है, उसमें हम इस ज़िले में हम कई जगहों पे सेटल्ड हैं, कई जगहों पे हम सेटल हो रहे हैं, कई जगहों पे हमको सेटल होने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो वो सारी चीज़ें इस ज़िले में हैं। मुझे तीनों तरह चारों तरह का एक्सपीरियंस मिलता है यहाँ पे, इसीलिए यहाँ पे काम करना आपके लिए चैलेंजिंग भी है कि आप बेसिक सुविधा से लेकर नारायणपुर हेडक्वार्टर की डिमांड्स अलग हैं, एक्सपेक्टेशन अलग है, उनको सब में आप अपने आप को कैसे ढाल के उनको कैसे पूर्ति करते हैं, उसका चैलेंज जो है वो आपको मोटिवेटेड रखता है।
नारायणपुर जिला बने काफ़ी समय हो गया है, लेकिन सर ओरछा में जनदर्शन पहले कलेक्टर हैं जो आपने लगाया, ओरछा में जनदर्शन बाकी जनदर्शनों से कैसे भिन्न था, कैसे अलग था?
ओरछा हमारा ब्लॉक हेडक्वार्टर है और ज़िले की ज्योग्राफिकल सिचुएशन ऐसी है कि ओरछा के कई गांव नारायणपुर के पास पड़ते हैं हेडक्वार्टर के, और कई गांव ओरछा हेडक्वार्टर के पास पड़ते हैं। और रिसेंटली ही वहां पे प्रशासन पहुंचा है और हमारी रोड कनेक्टिविटी, सिक्योरिटी एनवायरनमेंट ऐसा हुआ है कि हम वहाँ पे काम करने में अब एकदम सक्षम हैं। तो हमारे दिमाग में ये एक चीज़ क्लियर थी, प्रशासन के दिमाग में, कि अपनी प्रेजेंस हम दिखाएंगे, जहाँ पे हम बैठेंगे, जहाँ पे हम अवेलेबल रहेंगे, वहाँ के लोगों से हमारा कनेक्ट बनेगा और वही कनेक्ट हमको आगे और हेल्प करेगा नए इलाकों में घुसने में। तो इसी एक मोटिव के लिए हमने ओरछा में जनदर्शन लगाया था। जनदर्शन हमने मार्केट के दिन में लगाया क्योंकि वहाँ पे हम पहली बार जा रहे हैं, उनकी लाइफ सेटल्ड है, वो अपनी एक ज़िंदगी में ढले हुए हैं, हमें अपनी जगह बनानी थी और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से हमको कनेक्ट करना था, इसलिए हमने जो मार्केट का दिन था वो चुना था। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि उनके अधिकार हैं उनके पास, उसको डिलीवर करने का साधन हम थे। तो ऐसा नहीं है कि हमने उन कुछ नया किया है, हम हम खुद अभी पहुंचना शुरू किए हैं और यही यहाँ पे डिफरेंट है बाकी इलाकों से। मैदानी इलाके में प्रशासन और जनता एक दूसरे के लगातार टच में रहते हैं, रहते आ रहे हैं। यहाँ पे हम थोड़ा पीछे हैं, इसलिए हमें एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ेगा कि हम उनके घर तक पहुँचें ताकि वो जो भी मांग पाएँ वो मांगें। बाकी जनदर्शन में उनकी डिमांड्स, जैसे मैंने बताई, इस एरिया में डिमांड्स अभी बहुत ही बेसिक मूलभूत सुविधाओं की हैं, लेकिन उनके दिमाग, उनकी डिमांड्स को देख के आपको समझ में आ रहा है कि बहुत ही जल्दी वो अगले लेवल पे अपनी डिमांड्स रखना शुरू कर चुके हैं। भले ही वो हमारे बच्चों को और अच्छी पढ़ाई चाहिए, हमारा एम्प्लॉयमेंट अब सिर्फ बेसिक ना हो के हमको एम्प्लॉयमेंट की क्वालिटी बढ़ानी है, ये सारी डिमांड्स भी उनकी आ रही हैं। अब उनको सब हेल्थ सेंटर की जगह सीएचसी चाहिए, हेल्थ सुविधाएं बेसिक की जगह स्पेशलाइज चाहिए, ये डिमांड उनकी आने लग गई है। तो बहुत पॉजिटिव एक डिफरेंस देखने को मिल रहा है कि जनता खुद हमसे मिल रही है और वो आपके लिए काम उसने बना के रखे हैं, आप जितनी जल्दी कर दें।
नारायणपुर आज भी पूरी तरह से एक्सेसिबल नहीं है सर, नक्सलिज्म बहुत बड़ा थ्रेट आज भी बना हुआ है। कुछ योजनाएं जो हम सोचते होंगे कि इसको लागू करना है, बहुत बड़ी दिक्कत एक नक्सलियों के चलते भी आती है। हालांकि ग्रामीण ये चाहता है कि वो प्रशासन के साथ आगे बढ़े, कोई ग्रामीण ये नहीं चाहता कि उसका बच्चा बड़ा होकर नक्सली बने। हर आदमी चाहता है कि उसके बच्चे को रोजगार मिले, स्कूल एजुकेशन अच्छी मिले। उसके लिए क्या प्रयास करने जा रहे हैं?
सबसे पहले तो एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि जो मेरा एक्सपीरियंस है, जैसा मैंने पहले से कहा, जनता का विश्वास ऑलरेडी संवैधानिक सरकार के ऊपर है और वो हमको प्रत्यक्ष रूप से दिखता है। ऐसा हम मानते नहीं, हमें दिख रहा है इसलिए हम बोल रहे हैं। उनको कतिपय कुछ इलाकों में, अब जो हम बहुत बड़ा इलाका हमने खोल लिया है, बहुत छोटे पॉकेट्स हैं जहाँ पे हम अभी एक्सेसिबिलिटी हमारी उतनी नहीं हो पाई है, उसमें भी लगातार शासन और प्रशासन इंटीरियर एरियाज़ में जा रहा है, भले वो रोड के माध्यम से जा रहा हो, भले ही वो डेवलपमेंट सेंटर के माध्यम से जा रहा हो, स्कूल खोल के पहले पहुंच रहे हो। लेकिन आज के समय में ये कहा जा सकता है कि भले ही प्रत्यक्ष रूप से आप वहाँ खड़े ना हो पा रहे हो, पर प्रशासन और शासन की सुविधाएं हम हर इलाके तक ले जा पा रहे हैं, एक तरीके से नहीं तो दूसरे तरीके से।
आने वाले समय में और बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा कि उनका ट्रस्ट हमारे ऊपर है यहाँ की जनता का, तो कोई भी पावर उनको उस ट्रस्ट को डैमेज नहीं कर सकती है। और जब हम उनके पास पहुँचना शुरू कर दिए हैं और उनको दिखने लग गया है तो ये ट्रस्ट बढ़ता ही जाएगा। बहुत जल्दी आप देखेंगे कि जो भी नेगेटिव फोर्सेस हैं उनको साइडलाइन कर देगी, यहाँ की जनता खुद ही कर देगी। वो वैक्यूम क्रिएट हो रहा है जिसमें प्रशासन घुस रहा है, उसको पूरा सहयोग मिल रहा है।
नारायणपुर के आज भी बहुत बड़े इलाके में राजस्व सर्वे नहीं हुआ है सर। चुनौती भी है क्योंकि अंदर घुसना, वहाँ पर सिक्योरिटी फोर्सेस एक बार जाएंगी, रोज़ रोज़ नहीं जा सकती। उसके लिए क्या, किस तरह से उनका राजस्व सर्वे उन गांवों का हो पाए ताकि वो बेसिक जो ज़रूरतें हैं उनकी वो हम पूरी करा सकें, वो उसके लिए क्या प्रयास किया जा रहा है?
नारायणपुर में, नारायणपुर ब्लॉक में रिसेंटली जनवरी में हम लोग ने नौ गांव का पहली बार रेवेन्यू सर्वे किया। रेवेन्यू सर्वे करने में जैसा कि आप बता रहे हैं कि इश्यूज़ बहुत हैं, पर उसका सबसे श्योर शॉट तरीका ये होता है कि आप जनता को जाके बताएं कि किन चीज़ों से आप जोड़ना चाह रहे हैं। उसकी उनकी डिमांड बहुत सिंपल है, उनको सबको अपनी लाइफ बेहतर चाहिए, उनको बच्चों का भविष्य अच्छा चाहिए। हम अगर उनको जाके कन्विंस कर लेते हैं कि ये एक काम करने से हम इस काम में आपकी मदद कर पाएंगे, तो वो रेडी हो जाते हैं। इन नौ गाँवों में जब हमने पहली बार सर्वे पूरा किया तो हमारे दिमाग में एक चीज़ क्लियर थी कि हम वहाँ पे सुविधाएं देने में आज लेट हुए हैं, इसलिए जितनी सुविधा उनको मिलनी चाहिए वो सारी हम एक बार में देंगे। तो लगभग 400 लोगों को हम लोग ने 1900 डिफरेंट सैंक्शंस दिए, उनको सारी सुविधाओं से जोड़ा, उनके सारे प्रमाण पत्र बने, हॉर्टिकल्चर हो, एग्रीकल्चर हो, वेटनरी हो, नरेगा का काम हो, क्रेडा का काम हो, भूमि समतलीकरण हो, ये सारी चीज़ें जो उनकी रिक्वायरमेंट थी उनके आवेदन का वेट किए बिना हमने उनको दिया। और यही मॉडल हम अब ओरछा में फॉलो कर रहे हैं। ओरछा में भी लगभग नौ ग्राम पंचायतें ऐसी हैं जिनमें कि हमको रेवेन्यू सर्वे करने के लिए घुसना है। अभी हम एक या दो जगहों को टारगेट करके उसमें धीरे धीरे ग्राउंड वर्क कर रहे हैं, बहुत जल्दी हम इसमें भी सक्सेसफुल होंगे।
माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस में बहुत आगे निकल रहा है सर नारायणपुर, क्या प्लानिंग है इसको लेकर? क्योंकि इमली भी हम देख रहे हैं, तिखुर भी हम देख रहे हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिस पर नारायणपुर लगातार आगे बढ़ रहा है। क्या इसके लिए कोई लॉन्ग टर्म हमने स्ट्रेटेजी तैयार की है इसके लिए?
माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस एक बहुत सशक्त तरीका होता है व्यक्ति की आमदनी बढ़ाने में और उसको अपने पैरों पे खड़ा करने में। इमली है, तिखुर है, कोदो कुटकी और रागी है, शहद है, इसके अलावा छिंद से बना हुआ गुड़ है। ये ऐसी चीज़ें हैं जिसमें कि जो प्रचुर मात्रा में नारायणपुर में उपलब्ध हैं और हमारे महिला स्व सहायता समूहों को सरकार शासन उनसे खरीद रहा है, उनकी आमदनी बढ़ा रहा है।
जो हमारी इनिशियल प्लानिंग है वो ये है कि हम इसमें वैल्यू एडिशन करना चाहते हैं। हमारी महिला स्व सहायता समूह है, वो आज इमली इकट्ठा कर रही है और इमली बेच रही है। हम उसके, उसको बस इतना हेल्प करना चाहते हैं, इतना इंटरवेंशन देना चाहते हैं कि इमली की जगह वो इमली का पेस्ट, जिससे कि उसका वैल्यू एडिशन हो, उसकी पैकेजिंग, शहद यहाँ पे इजीली अवेलेबल है, उसका ब्रांडिंग हो जाए, उसकी पैकेजिंग अच्छी हो जाए, उसको मार्केट की लिंकेज छत्तीसगढ़ शासन सी मार्ट के थ्रू दे ही रही है। बीच में एक गैप है, उस गैप में भी हमारे पास प्रोडक्शन से लेकर पैकेजिंग और एंड रिजल्ट तक के लिए सक्षम समूह है, उनको थोड़ी बहुत हेल्प की ज़रूरत जो पड़ती है इंटरवेंशंस की, वो जिला प्रशासन अपने तरीके से करेगा। आने वाले समय में जो चीज़ ऑलरेडी यहाँ पे अवेलेबल है उसका फूड प्रोसेसिंग के माध्यम से वैल्यू एडिशन करके उसको सी मार्ट या अन्य माध्यम से बेचना, ये हमारे लिए फोकस रहेगा, जिससे कि हमारी सभी स्व सहायता समूहों की आमदनी तत्काल बढ़े।
बांस और हैंडीक्राफ्ट में भी बहुत अच्छा काम यहाँ पर हुआ है।
नारायणपुर में हिस्टोरिकली ऐसे एरियाज़ हैं, ऐसी फैमिलीज़ हैं जिन्होंने कई जनरेशन से बैम्बू हैंडीक्राफ्ट पे काम किया है। Bamboo handicrafts just like food processing वो यहाँ पे हो रहा है। उसमें उन लोगों की ट्रेनिंग हम करा रहे हैं, उनको संगठित कर रहे हैं और उनको मार्केट की लिंकेज दे रहे हैं। तो ये ऑलरेडी बस्तर में कई जगह पे शुरू हो चुका है। इनफैक्ट नारायणपुर का बना हुआ सामान भी पूरे हिंदुस्तान में जाता है, उसका वॉल्यूम बढ़ाने के पीछे हम जा रहे हैं। इसके अलावा हमारे यहाँ मिट्टी के बर्तन बनते हैं। आज के समय में ये वो बर्तन है, चाहे वो कुल्हड़ हो, चाहे वो मिट्टी की प्लेट हो, ये वापस डिमांड में आ रही है। आप किसी भी ऑनलाइन पोर्टल पर जाके देखेंगे तो लोग ये अवेलेबल है, चाहे वो कोई भी ऑनलाइन पोर्टल हो, उसमें मिट्टी के बर्तन, मिट्टी की कढ़ाई, मिट्टी का चूल्हा तक अवेलेबल है। यह हमारे यहाँ बन रहा है और ट्रेडिशनल तरीके से बन रहा है, जो शायद वो नहीं दे पा रहे हैं। तो इनकी अगेन इस चीज़ को अपन लिंकेज कैसे दें, उसमें ही हमारा फोकस है। उनको जोड़ के जो हमारे शासन की समय प्रायोरिटी योजना है, गोधन गोठान योजना और रूरल इंडस्ट्रियल पार्क बनाना, तो रूरल इंडस्ट्रियल पार्क में जो हमारा सोच है वो ये है कि हमारी महिला स्व सहायता समूह जो गोठान में कार्यरत हैं, वो गोठान में ही वर्किंग शेड उनको अवेलेबल कराएंगे। तो सेरिकल्चर से जोड़ेंगे उनको, मिट्टी के बर्तन वाले जो हमारे फैमिलीज़ हैं उनको एक्सपैंड करेंगे, उनको ट्रेन करके उनको गोठान में हम वर्किंग शेड देंगे। सेरिकल्चर को हमने बताई दिया, बैम्बू हैंडीक्राफ्ट्स का काम है। इसके अलावा फूड प्रोसेसिंग को भी हम अपने गोठानों से जोड़ेंगे, क्योंकि वो एक सेंटर है। आज के समय में एक गांव का सेंटर गोठान गोठान बन चुका है, वहाँ पे लोगों का आना जाना है। उसको इंडस्ट्रियल पार्क बनाने के बीच में एक गैप फंडिंग है, वो गैप फंडिंग प्रशासन करेगा।
मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की मंशा बेहद साफ है सर कि नक्सलिज्म का खात्मा केवल गोली से नहीं हो सकता, विकास के रास्ते हमको बनाना है और विकास जब आम आदमी एक आदिवासी वर्ग तक पहुंचेगा तो फिर नक्सलिज्म अपने आप खत्म हो जाएगा।
ये जिस दिशा में नारायणपुर जिला प्रशासन भी काम कर रहा है, उन इलाकों में चैलेंजेस अभी भी हैं सर। क्या कोई ऐसी चीज़ हम करना चाहिए, क्योंकि बेसिक एजुकेशन, स्कूल एजुकेशन अभी भी बहुत पीछे है हम नारायणपुर में, इंग्लिश मीडियम स्कूल्स अभी बहुत कम है, क्योंकि जब तक हम उनको स्कूल एजुकेशन से नहीं जोड़ेंगे, शिक्षा से नहीं जोड़ेंगे, तब तक नारायणपुर के हर आदिवासी बच्चे का विकास नहीं हो पाएगा।
नारायणपुर में एक चीज़ तो क्लियर है कि चाहे वो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस हो, चाहे वो रूरल इंडस्ट्रियल पार्क हो, इन सारी चीज़ों का एम, लक्ष्य सिर्फ एक है कि हमारे लोगों की आमदनी इस हिसाब से बढ़े कि वो जो चीज़ें आज तक अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे वो अफोर्ड भी करें, और दूसरा जैसा कि मैंने कहा कि उनकी डिमांड्स में अपग्रेडेशन भी हो। और भले ही वो रामकृष्ण मिशन हो या फिर हमारे आदिवासी विभाग के ट्राइबल हॉस्टल्स हों, नारायणपुर में, ओरछा में भी हर इलाके में हम आज एजुकेशन देने में सक्षम हैं। उसकी क्वालिटी इम्प्रूव करने की जो बात है उसमें चूंकि हम एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट भी हैं और शासन, राज्य शासन से भी हमको बहुत सपोर्ट है, इसलिए हम आगे आने वाले समय में इंटरवेंशंस ऐसे प्लान करेंगे जो यहाँ के बच्चों का एम्प्लॉयमेंट जनरेट करे, भले वो बस्तर फाइटर्स में हो जाए। हमारे ज़िले में माइनिंग शुरू हो रही है, माइनिंग इंडस्ट्रीज़ को हैवी मशीनरी ऑपरेट करने वाले लड़के चाहिए होते हैं, हैवी ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट में काम करने वाले बच्चे चाहिए होते हैं, उनका वो इंटरवेंशन जिला प्रशासन कराने को प्रतिबद्ध है। हम उनको उन चीज़ों में ट्रेनिंग देंगे जिससे कि वो यहीं पे एम्प्लॉय हो सकें। और ये फ्यूचरिस्टिक है, आने आने वाले समय में आपके यहाँ माइनिंग बढ़ेगी, सबको पता है। आपके यहाँ हम नए इलाके खोल रहे हैं, उन इलाकों में हम इको टूरिज़्म जैसे कॉन्सेप्ट्स भी ला रहे हैं, होम स्टे जैसे कॉन्सेप्ट भी ला रहे हैं। आपके मेजर रोड्स यहाँ से जाएंगी तो उन रोड्स के अगल बगल का इंफ्रास्ट्रक्चर भी यहाँ के लोगों को देगा। तो उस अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं, उनको आइडेंटिफाई करना और उनके हिसाब से लोगों को ट्रेन करना, इस पे हमारा फोकस रहेगा।
माइनिंग का एरिया लगातार बढ़ रहा है सर, पीपीपी मोड पे बहुत कुछ आप शुरू करने की बात भी कर रहे हैं। नारायणपुर अगर पर्यटन की दृष्टि से देखें तो बहुत खूबसूरत है, लेकिन वो इलाका आज भी कहीं ना कहीं एक लोगों में डर है कि उस इलाके में नक्सलिज्म है। उन इलाकों के लिए कुछ ऐसी प्लानिंग, क्योंकि अगर पर्यटन को बढ़ावा देना है तो पहले आपको वो वातावरण वहाँ पर तैयार करना पड़ेगा।
बहुत हद तक नारायणपुर के बारे में जो लोगों की सोच है उसमें और रियलिटी में फ़र्क है। वो फ़र्क ये है कि यहाँ का जो व्यक्ति रह रहा है वो एक सेफ सिक्योर एनवायरनमेंट में ही रह रहा है, तभी वो कंटिन्यू। कुछ इलाके हैं जैसे मैंने बोला कि बहुत छोटे पॉकेट्स हैं जहाँ पे भी हम बहुत देर बहुत जल्दी एनवायरनमेंट अपना सिक्योर कर लेंगे। बहुत इलाके हम ऑलरेडी खोल चुके हैं, उन इलाकों में आ, मैं खुद यूपी का हूँ, मैंने इतने सुंदर गांव, इतना सुंदर एनवायरनमेंट मैंने आज तक नहीं देखा। मैं जब इन इलाकों में घूमता हूँ तो खुद इमेजिन करता हूँ कि मैं अपनी फैमिली को यहाँ पे लाके ये ज़रूर दिखाऊंगा। तो उस सिलसिले में हमारे कई इलाके हैं जो सिक्योर हैं, जहाँ पे आना जाना यहाँ के लोगों का बहुत आराम से, यहाँ के आसपास के लोग भी आते जाते हैं। उन इलाकों में हम होम स्टे कॉन्सेप्ट लेके आना चाहते हैं।
गांव में एक घर में एक एक्स्ट्रा कमरा बनेगा, उस एक एक्स्ट्रा कमरे की हम मार्केटिंग इस तरह से करेंगे कि यहाँ पे होम स्टे हो पाए, वहाँ तक लोग आ भी पाएँ, और उसके बाद आप देखेंगे कि उनको पता चलेगा कि यहाँ का कल्चर, यहाँ के डाइवर्सिटी, यहाँ के फूड, यहाँ की फूड का जो कल्चर है वो इतना एडवांस और इतना डिफरेंट है कि उसको वो खुद ब खुद अपने आप सेल हो जाएगा। तो जो अभी ज़रूरत महसूस पड़ती है वो बस इस चीज़ की है कि इसको हाईलाइट करना है, बाकी वो एग्जिस्ट कर रहा है, वो एनवायरनमेंट एग्जिस्ट कर रहा है, उन लोगों को थोड़ी सी ट्रेनिंग दें और उनको हम जोड़ सकें मार्केट से, उसी की है।
कलेक्टर ऋतुराज के बारे में कहा जाता है कि नए इनोवेशंस पे बात नहीं होती, आप चाहते हैं कि जो कोर काम है प्रशासन का उस पे ज़्यादा फोकस रहा जाए।
प्रशासनिक अधिकारी हूँ और मेरे काम, जैसे मैंने आपको बताया, शासन के काम डिसाइडेड हैं। अगर वो सारे काम हम 100% कर ले रहे हैं तो शायद आपके पास इतना टाइम बचे कि आप ज़्यादा इनोवेट, लेकिन ये नहीं कह रहा कि इनोवेशन नहीं करना चाहिए, लोकल लेवल पे इनोवेशन हम करते भी रहते हैं। पर हाँ, अगर आप मुझसे पूछें कि मेरा फोकस किस पे है, तो मेरे कोर काम डिसाइडेड हैं। मैं जिस चीज़ को डिलीवर करने के लिए बैठा हूँ, क्या उसको मैंने बेस्ट डिलीवरी मॉडल बना दिया? अगर वो मैं बना लूँगा तो शायद फिर मैं कोई अगला खोजूँगा, लेकिन अगर वो डिलीवरी मैं नहीं कर पा रहा हूँ तो मेरे को उसी पे फोकस रहना चाहिए, वरना कहीं ना कहीं रिसोर्स वेस्ट हो रहा है।
चलिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं सर, आपके सानिध्य में नारायणपुर नई ऊंचाइयों को छुए, हम सब यही उम्मीद करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए।
Thank you so much.
अफसरनामा में आज आपने सुना कि किस तरह से अगर आपने गोल डिसाइड किया है और निश्चित तौर पर अगर जनता से जुड़कर अगर आप काम कर रहे हैं, जनता के लिए काम कर रहे हैं, तो जनता का विश्वास उस प्रशासन पर भी होता है और निश्चित तौर पर वो विश्वास सरकार के ऊपर भी साफ तौर पर नजर आता है। तो अफसरनामा में आज इतना ही, अगली बार फिर किसी अफसर से आपकी मुलाकात कराएंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।